Hi friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको जो घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ उसको बॉयज या गर्ल कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। आपकी कैसी भी स्किन हो, चाहे वो ऑयली हो चाहे ड्राई हो, कैसी भी स्किन पर आप इस नुस्खे को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, कालापन है, मुहासे हैं या फिर मुहासों के निशान हैं या धूप की वजह से टैनिंग हो गई है चेहरे पर, तो आज का ये घरेलू नुस्खा इन सभी प्रॉब्लम को दूर करके आपके चेहरे को पहले से बेहतर, गोरा और चमकदार बना देगा। जो आपके चेहरे पर बुढ़ापा सा दिखने लग गया है उसको भी ठीक कर देगा। आपके चेहरे की स्किन को टाइट बनाएगा। मुहासों या पिंपल्स को दूर करने में तो ये रेमेडी बहुत ही ज्यादा कारगर है। आपको एक या दो बार के इस्तेमाल से ही आपको फर्क देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही इफेक्टिव और नेचुरल रेमेडी है। और आपकी जो गर्मियों में धूप की वजह से जो स्किन डैमेज हो जाती है, ये नुस्खा उसको भी ठीक कर देगा। ये रेमेडी बिल्कुल नेचुरल चीजों से बनी है। इसमें मैंने बहुत ही कम चीजों का इस्तेमाल किया है। आप इसे घर पर ही बड़ी आसानी से रेडी कर सकते हैं बहुत ही कम समय में, और इस रेमेडी का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, रेमेडी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए बेसन यानी कि gram flour. ये हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा और फायदेमंद होता है और ये हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्स को और हमारे चेहरे के दाग धब्बों को रिमूव करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है और हमारे चेहरे पर जो पिंपल्स हो गए हैं उनको भी धीरे धीरे ठीक कर देता है। जो धूप की वजह से आपकी स्किन पर टैनिंग हो जाती है और जो डैमेज हो जाती है उसको भी ठीक कर देता है। आपको यहाँ पर दो चम्मच बेसन ऐड करना है। अब इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है शहद यानी कि Honey. ये भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारी स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज रखता है, साथ ही हमारी स्किन को शाइनी और ब्राइट लुक देने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है। आपको यहाँ पर एक चम्मच शहद ऐड करना है। अब इसके बाद में इसमें मैं ऐड करूंगी कच्चा दूध। कच्चा दूध भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। कच्चा दूध हमारे स्किन से कालापन, हमारे चेहरे पर जो दाग धब्बे हो जाते हैं, जो टैनिंग हो जाती है, उसको रिमूव करता है। साथ ही हमारी स्किन को ब्राइट और गोरा बनाता है। आपको यहाँ पर दो चम्मच कच्चा दूध ऐड करना है। अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारी चीजें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं और एक हमारा face pack बनकर रेडी हो जाए। ये सारी चीजें आपको घर पर बड़ी आसानी से मिल जाएंगी और आप इसे घर पर बड़ी कम समय में रेडी कर सकते हैं। ये बिल्कुल नेचुरल है।
आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। आपको भी इसी तरीके से इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है ताकि हमारी स्किन पर अच्छे से लग जाए। आप देख सकते हैं ये बनकर अब रेडी हो चुका है। आपको इसे अपनी स्किन पर और चेहरे पर अच्छे से लगा लेना है। जहाँ पर भी आपका दाग धब्बे हैं, टैनिंग हो गई है, पिंपल्स हैं, वहीं पर आपको इसे अच्छे से लगा लेना है। इसको अपने चेहरे पर, गर्दन पर, जहाँ पर भी आपका कालापन है, आप इसे अच्छे से लगाइए। ये बहुत ही अच्छी और नेचुरल रेमेडी है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसको कम से कम 15 से 20 मिनट तक अपने चेहरे पर अच्छे से लगा के रखना है। उसके बाद में आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स, इसके अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आप इसे वीक में दो से तीन बार जरूर यूज करिए। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। आपको इसके एक या दो बार के इस्तेमाल से ही आपको अपने चेहरे पर फर्क देखने को मिल जाएगा। आपके चेहरे से दाग धब्बे, पिंपल्स, टैनिंग धीरे धीरे गायब होने लगेंगे। चेहरे का कालापन दूर हो जाएगा। ये बहुत ही ज्यादा कारगर रेमेडी है। आप इसको यूज करिए, मेरे साथ इसका फीडबैक जरूर शेयर करें। इस रेमेडी के रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली और रिलेटिव के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो लोग भी इस रेमेडी का फायदा उठा सकें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपके लिए ऐसे ही घरेलू और नेचुरल रेमेडीज लाती रहती हूँ जो कि आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफिट देने वाली होती हैं। अब मैं मिलूंगी आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही नेचुरल और घरेलू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.